Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। सो गाइज़, आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ ponds के New Launch FACEWASH का रिव्यू, जो कि है ये। यस, ये है ponds का bright beauty vitamin C plus E plus A infused face wash, जो कि ponds ने अभी 2024 में New Launch किया है। और इसका आपको सीरम भी मिल जाएगा, साथ साथ में आपको इसकी क्रीम भी मिल जाएगी। तो फिर मैं आपके साथ में रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आप भी इस FACEWASH को लेने वाले हैं या लेने का सोच रहे हैं तो एक बार इस रिव्यू को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा, जिससे कि इसको परचेस करने में आपको आसानी हो जाएगी कि आपके लिए ये FACEWASH है या नहीं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे इसकी पैकेजिंग की। तो पैकेजिंग आप देख सकते हैं इस तरह की ऑरेंज ट्यूब पैकेजिंग में ये आपको रिसीव होता है और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा Pond's formulated by the Pond's Institute, vitamin, vitamin C plus E plus A infused face wash. और यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा brighter and clear skin. Yes, ये जो FACEWASH है ये बीट्स के साथ में आता है, जिससे कि ये आपके स्किन को अच्छे से ब्राइटर एंड क्लियर बनाता है। यहाँ इसके बैक साइड पे आपको इसकी आ, सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी, लाइक प्राइस और डायरेक्शन ऑफ यूजेस, क्वांटिटी, सारा कुछ देखने को मिल जाएगा। तो आप इसको इससे बैक साइड पर देख सकते हो। प्राइस की अगर हम बात करें यहाँ पे तो इसका प्राइस है टू ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और इसकी क्वांटिटी की अगर मैं बात करूँ तो ये हंड्रेड ग्राम की क्वांटिटी में आपको रिसीव होता है, यानी कि हंड्रेड ग्राम का जो पैक है वो टू ट्वेंटी फाइव में रिसीव होता है। वेल, इसके दो पैक आते हैं, एक हंड्रेड ग्राम का, एक फिफ्टी ग्राम का। तो मैंने ponds की वेबसाइट से लिया था, मुझे फिफ्टी ग्राम वाला अवेलेबल नहीं था, इस वजह से मैंने हंड्रेड ग्राम्स वाला लिया। लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम कोई प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं तो आप ट्राई कीजिए कि आप उसका पहले छोटा वाला पैक यूज़ करें, पसंद आए तो ही आप उसका बड़ा वाला पैक लीजिए। और यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि ponds bright beauty infused, ये आपके स्किन को एक्सफोलिएट करता है, साथ-साथ में आपके स्किन को डीपली क्लीन करता है, जेंटली क्लीन करता है। ये बिल्कुल भी नॉन स्टिकी नहीं है। Cleanses skin to remove excess oil impurities to give instantly brighter and clear skin. Yes, क्योंकि ये एक जेल FACEWASH है तो ये आपको आपके स्किन के एक्सेस ऑयल को रिमूव करता है और आपके स्किन को डीपली क्लीन करता है, जिससे कि आपकी स्किन काफ़ी क्लियर और अच्छी सी हो जाती है और आपके स्किन के सारे इम्प्योरिटीज़ को ख़त्म करता है। अब मैं आपको इसका फॉर्मूला भी दिखा देती हूँ। तो इसका जो फॉर्मूला है तो ये कुछ इस तरह के फ्लिप फ्लॉप कैप के साथ में रिसीव होता है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया। और फॉर्मूला अगर मैं आपको इसका दिखाऊँ तो इस तरह के ऑरेंजिश प्योर ऑरेंज कलर के फॉर्मूले के साथ में ये आपको मिलता है। और इसमें आपको छोटे-छोटे से बीड्स देखने को मिलेंगे, जिससे कि आ, जो कि आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करते हैं, माइल्ड एक्सफोलिएट करते हैं, साथ-साथ स्किन को डीपर स्किन को डीपली क्लीन करते हैं, क्योंकि इसमें जो एक्सफोलिएशन का जो बीट्स है ना, वो जब एक्सफोलिएट करेंगे, स्किन से एक्सेस ऑयल को निकालेंगे तो स्किन ऑब्वियस सी बात है, स्किन जो है डीपली क्लीन होगी। इंग्रेडिएंट्स की अगर मैं बात करूँ इसकी, तो इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं यहाँ पर वैसे तो बहुत सारे केमिकल्स इसमें यूज़ करे गए हैं, like glycerine, sodium laureth sulphate, phenoxyethanol, fragrance और ये सारे मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं। बट इसमें एक चीज़ है कि इसमें पैराबीन नहीं है, तो जिनको पैराबीन से प्रॉब्लम है या पैराबीन के प्रोडक्ट्स यूज़ करना नहीं पसंद करते हैं, उनके लिए ये FACEWASH अच्छा है। और दूसरी चीज़, ये FACEWASH जो है वो सबसे ज़्यादा बेस्ट जो है वो ऑयली स्किन वालों के लिए है। तो अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप इस FACEWASH को आराम से यूज़ कर सकते हैं। वहीं अगर आपकी स्किन ड्राई है या नॉर्मल है या सुपर ड्राई है तो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगेगा, उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, स्किन को ड्राई आउट कर देगा। तो अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरी स्किन जो है वो नॉर्मल है और तब भी मैंने इस FACEWASH को यूज़ किया ना, तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मेरी स्किन थोड़ी सी ड्राई हो गई है। तो अगर आपकी स्किन ऑयली है, सिर्फ और सिर्फ ऑयली स्किन वाले ही इसको यूज़ कर सकते हैं। वैसे यहाँ पर सिर्फ इसको ऑयली स्किन वाले ही यूज़ करें, नॉर्मल है, ड्राई है स्किन तो बिल्कुल भी आप इसको यूज़ ना करें, स्किन को ड्राई कर देगा। जैसे कि मेरी स्किन को भी इसने काफ़ी ज़्यादा ड्राई कर दिया, क्योंकि वैसे तो मेरी नॉर्मल स्किन है, मुझे हर प्रोडक्ट सूट हो जाते हैं, बट वही है कि इसने स्किन को मेरी ड्राई कर दिया है। ओवरऑल FACEWASH बहुत अच्छा है, स्किन को ब्राइटर करेगा। अगर ऑयली स्किन है आपकी तो स्किन से एक्सेस ऑयल को अच्छे से रिमूव करेगा, और पिंपल एक्ने का प्रॉब्लम है तो स्किन से ऑयल रिमूव रहेगा तो पिंपल एक्ने का प्रॉब्लम भी ख़त्म रहेगा। तो येस, ये ऑयली स्किन वालों के लिए बेस्ट है। इंग्रेडिएंट की बात करूँ तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि पैराबीन इसमें नहीं है, काफ़ी सारे केमिकल्स हैं, और इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट्स हैं vitamin C plus E plus A. तो विटामिन सी आपके स्किन को वाइटनिंग करने का काम करेंगे, ई जो है ये आपके स्किन को एक्सफोलिएट करने का काम करेगा, और विटामिन ए जो है ये आपके स्किन को यंग बनाने का काम करेगा, रिजुएंट रिजुएंटिंग करने का काम करेगा। तो यस, ये FACEWASH, ये है इस FACEWASH की खूबी। और कुछ इसके प्लस पॉइंट्स भी हैं, कुछ माइनस पॉइंट्स भी हैं, जो कि दोनों मैंने आपको बता दिए हैं। जैसे कि सिर्फ ऑयली स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं और बाकियों के लिए नहीं है, स्किन को ड्राई कर देगा, ड्राई आउट कर देगा, तो उनके लिए नहीं है। ओवरऑल FACEWASH बहुत अच्छा है, तो ड्राई ऑयली स्किन वाले इसको यूज़ करें आराम से, और ड्राई स्किन वाले या कोई और, वो लोग कोई और FACEWASH देखें। अगर आप ड्राई स्किन वाले हैं, लेने का सोच रहे थे तो बिल्कुल मत लीजिए। तो गाइज़, आई होप आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। सो अब मैं मिलती हूँ आपसे नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय एंड अपना बहुत सारा सा ध्यान रखिएगा।